Hello everyone, welcome and welcome back to my new vlog. तो फ्रेंड्स कैसे हैं सभी? आई होप बहुत अच्छे होंगे। मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। और ये वीडियो जो है ये संडे वाले दिन का व्लॉग आप सभी के साथ आज मैं शेयर कर रही हूँ। और अभी सुबह सुबह का बस टाइम है, नए दिन की शुरुआत हो चुकी है, संडे है तो इत्मीनान से सारे काम होंगे आज। और आज मैंने वेयर की है ये ब्लैक वाली साड़ी। वैसे मैं आप लोग को बता दूँ, ये जो साड़ी है ना, ये है मेरी मम्मी की साड़ी। और मम्मी यहाँ पर जब पहले आई थी ना तो ये साड़ी, ये क्या इसके अलावा भी दो तीन साड़ियाँ यहाँ पर मम्मी छोड़ कर गई थी। उनको ये था कि हम आते ही रहते हैं मथुरा वृंदावन तो इतना कपड़ा लेकर के आओ जाओ, यहाँ इससे अच्छा कुछ कपड़े यहीं पे रख दो, तो जब आओ पहनने का मन हो तो पहन लो। बट मम्मी का तो उतना आना जाना होता नहीं है और मैं पहन डालती हूँ। वैसे भी मुझे ब्लैक कलर काफ़ी पसंद है तो इसलिए मैं ये वाली साड़ी पहन लेती हूँ। और मुझे तो लगता है मैं इसे पहन पहन के ख़राब भी कर दूँगी, पुरानी कर दूँगी, और मम्मी का आना तो जल्दी क्योंकि हो नहीं पाता है। फ़िलहाल अभी बस बाल वाल मैंने आज धुले हैं, संडे का वीडियो तो हेयर वॉश किया था। और यहाँ पर थोड़े बहुत जो काम है वो सब साफ़ सफाई के वो सब करने में लगी हूँ। और अभी मैं बनाने जा रही हूँ चाय। मिल्क जो है वो सुबह आजकल साढ़े छः बजे आ जा रहा है, तो गर्म नहीं किया था मैंने, फ्रिज में रख दिया था वैसे ही बाल्टा। और अभी बच्चों को बनाना दिया है, उसके बाद अभी आई थिंक ये होगा साढ़े आठ या नौ बजे का टाइम होगा, तो मैं यहाँ पर बस अब चाय बनाना स्टार्ट कर रही हूँ अपने लिए और आयना यशी के लिए भी थोड़ी थोड़ी बनाऊँगी। तो तीन कप मान लो आप, तीन कप चाय मैं बना रही हूँ। और साथ में मिल्क भी बॉयल हो रहा है। किचन वगैरह मैंने सुबह ही साफ़ कर दी थी। और यहाँ पर हस्बैंड जा रहे हैं अपने सारे कपड़े लेकर के प्रेस के लिए देने। बहुत सारे कपड़े इनके इकट्ठे हो गए, आप लोग देख लो पूरा बैग इनका भर रहा है।
मैंने घर से निकाल दिया आपको, जाओ निकल लो। आए ना, मैंने पापा को घर से बाहर निकाल दिया, जोरा लेके जा रहे हैं अपना।
और कुछ चीज़ें भी मंगवाई थी मैंने, तो ये आयना को साथ में लेकर के जा रहे हैं। कपड़े भी दे देंगे प्रेस के लिए और जो सामान वगैरह लाना है वो भी साथ के साथ में लाएंगे। तो आयना को भी लेकर के ये जा रहे हैं क्योंकि छुट्टी है तो बच्चे को भी घूमना फिरना हो जाएगा। यशी अभी कलर करने में बिज़ी थी, वरना वो भी ज़रूर जिद करती कि मुझे भी ले चलो। खैर यहाँ पर चाय बन गई है तो मैं यहाँ पर पी ले रही हूँ और आयना जब आएगी तो उसको मैं रस्क के साथ दे दूँगी। तो अभी फ़िलहाल तो झाड़ू लेकर के दे गए हैं, बाकी सामान बाद में लेके आएंगे क्योंकि उसमें थोड़ा ज़्यादा सामान था तो टाइम लगेगा। लेकिन झाड़ू क्या है कि अभी मुझे सुबह सुबह चाहिए थी।
साढ़े दस बज गए हैं और चाय वगैरह तो हमने पी ली है। मैंने आयना अपने पापा के साथ गई है कुछ सामान लेने। आज मैं सोच रही थी पनीर बनाऊं, तो बस पनीर मंगवाया है, पालक बन मंगवाई है और भी थोड़ा बहुत सामान था वो सब ये लेने गए हुए हैं। और घर अभी साफ़ नहीं हुआ है और मेरी दोनों मेड अभी आए ही नहीं हैं। आज संडे है ना तो संडे मना रही है। खैर कपड़े सुबह ही डाल दिए थे मैंने धूप में तो देख लेते हैं सूखे या नहीं सूखे।
और मैं आ गई थी यहाँ पे कपड़े जो कुछ चेयर में रखे थे ना, क्योंकि सारे रेलिंग में आ नहीं पाए थे तो मैंने आधे फैलाए थे और आधे चेयर में ही रखे रहने दिए थे। अब ये वाले कपड़े तो मैं सुबह सुबह फैला गई थी तो सूख गए हैं तो थोड़ी और जगह बना करके जो चेयर में रखे उनको भी साथ के साथ में मैं डाल दे रही हूँ तो सूख जाएँगे, क्योंकि हम लोग का आज प्लान है बाहर कहीं जाने का। तो देखेंगे दोपहर में अगर जाना होगा तो दोपहर में या फिर शाम को, लेकिन कपड़े मैं सोच रही थी कि पहले ही सुखा दूँ, इसीलिए मैंने कल धुल भी दिए थे। तो देखिए यहाँ पर आयना आ चुकी है और अपने लिए लेकर आई है ये आइसक्रीम, इसमें तीन चार कलर हैं और ब्रेड वगैरह भी लगा है। ये इसका नाम तो मुझे नहीं पता इस, इस आइसक्रीम का, बट इन लोगों को बहुत पसंद है दोनों को, तो दोनों खा रही हैं। वैसे दो लेकर के आए थे, लेकिन अभी दोनों फ़िलहाल तो एक ही में खा रही हैं। और लेकर के आए थे कचौड़ी, तो मैंने भी चाय वगैरह ही पी थी, तो मैंने एक कचौड़ी में सब्ज़ी डाली, यहाँ कचौड़ी सब्ज़ी मिलती है, और कचौड़ी को बीच से फोड़ करके उसी में ही सब्ज़ी मैंने डाल ली थी और मैंने उसी तरह खा लिया। अब फ़िलहाल जा रही हूँ मैं कंघी करने।
सुबह मैंने किया था हेयर वॉश और मेरे बाल अब सूख गए हैं तो इनको मैं फटाफट कंघी कर लेती हूँ। थोड़ा सेरम लगाना पड़ेगा मुझे।
और जो मैंने हाईलाइट करवाए थे ना बाल होली में, वो सब बर्बाद हो गए हैं। आप लोग देखो कलर कुछ समझ ही नहीं आता किधर हाईलाइट है किधर नहीं है। और जो कलर करवाया था ना वो भी चेंज हो गया है। होली में कलर लग गया था ना कुछ टाइम के लिए, तो मेरे ग्रीन ग्रीन से बाल दिखने लगे थे।
फ्रेंड्स अभी मैं अपनी वीडियो की एडिटिंग कर रही थी तो व्लॉग मेरा अपलोड हो गया है और एक बज गया है, मैं जा रही हूँ खाना बनाने। आज लेट तो हो गया बट कचौड़ी वगैरह खा लिए थे ना तो भूख नहीं थी उतनी, इसीलिए लेट हो गया तो कोई बात नहीं है। अभी फ़िलहाल चलते हैं किचन में।
तो मैं सोच रही थी पालक पनीर बनाऊँ। पनीर वैसे वाली कम पसंद है इन लोगों को, पालक पनीर ज़्यादा अच्छी लगती है। तो पालक मैंने ले ली, पहले मैं इस वाले बर्तन में रख रही थी उबालने के लिए, बट फिर ये छोटा ही लग रहा था, फिर मैंने बड़े वाले भगोने में रखा और इसको चार पांच बार अच्छे पानी से धुला। उसके बाद अभी चलिए इसको रखते हैं बॉईल होने के लिए। वैसे ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तुरंत ही हो जाता है, दस से पंद्रह मिनट में बॉईल हो जाएगा। और अभी फ़िलहाल मैं निकाल ले रही हूँ चावल, थोड़े से चावल भी चढ़ा दे रही हूँ और आटा भी लगाना है। तो अब मैं किचन में आई हूँ ना, तो मैं सारा किचन में खाने पीने का काम करके ही बाहर निकलूँगी। और जो बर्तन वगैरह थे वो सब स्टैंड पे लगाए। इनका जो लंच बॉक्स है ना उसको पोंछ करके अच्छे से रख दिया है, वरना बंद कर दो तो थोड़ी स्मेल आ जाती है, गीला अगर रख दो इसीलिए। और यहाँ पर देखिए ये बर्तन वगैरह लगाते लगाते ही पालक भी हो गई थी बॉयल, तो उसको मैंने जार पे रख दिया है, लेकिन अभी पीस नहीं रही हूँ क्योंकि काफ़ी गर्म है, तो थोड़ा ठंडा हो जाएगा तब पीसूँगी। तब तक मैं प्याज, टमाटर, मिर्च, अदरक ये सब भी पीस ले रही हूँ कि ये सब भी मैं डालती हूँ उसमें। वैसे पड़ता ही है, सभी लोग डालते होंगे, मैं ही क्या सभी डालते होंगे। तो बस यहाँ पे पहले मैंने लेकिन गलती कर दी, मैंने पालक को पहले पीस लिया। मुझे मसाला पहले पीसना चाहिए था, क्योंकि फिर पहले तो मसाला ही जाएगा कढ़ाई में, पालक में बाद में भी पीस सकती थी, बट कोई बात नहीं, पीस दी तो पीस दी। और चावल तो चढ़ाई दिए हैं, साथ के साथ में यहाँ पर मैं पनीर भी कट कर ले रही हूँ। तो मैंने ढाई सौ ग्राम पनीर मंगवाई थी और ज़्यादा तो कोई है नहीं मैं और ये बाकी बच्चे कितनी सब्ज़ी खाते हैं, वो तो बस सब्ज़ी छू लेते हैं, उतना ही बहुत है। तो यहाँ पर पहले पनीर को अच्छे से मैंने फ्राई किया है ऑयल में डाल करके, और उसके बाद जब तक पनीर फ्राई हो रहा था तब तक मैं यहाँ पर निकाल ले रही हूँ आटा। आटा भी लगा करके रख दूँ। और इतनी ज़्यादा गर्मी लगने लगी थी किचन में काम करते करते, चार पाँच दिनों से ना गर्मी काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है यहाँ पर, तो बिल्कुल भी किचन में खड़ा नहीं रहा जा रहा है। और मैं सोच रही हूँ काफ़ी दिनों से कूलर साफ़ करने के लिए, लेकिन उसका मौका ही नहीं लग रहा। मैं किसी दिन सुबह सुबह ही लगूँगी कूलर साफ़ करने में, क्योंकि कूलर चलेगा ना तो थोड़ा बहुत घर का टेम्परेचर सही रहेगा। एसी में क्या है कि दरवाज़ा बंद रहता है और रूम ही ठंडा होगा, बाकी पूरा घर तो गर्म होने लगा है इस टाइम।
तो यहाँ पर जो मैंने पेस्ट बनाया था वो सब ऑलमोस्ट पक गया है और मुझे इतनी गर्मी लग रही थी कि मैंने शिकंजी के लिए नींबू निकाले, लेकिन वो थोड़े सूख गए थे तो मैंने गर्म पानी में भिगोया है और ठंडा ठंडा पानी बना रही हूँ यहाँ पर आइस डाल करके, और शिकंजी बनाऊँगी, पीऊँगी, तब मुझे थोड़ा आराम मिलेगा। और पनीर की सब्ज़ी के लिए जो ग्रेवी है वो भी तैयार हो गई थी, फटाफट मैंने पनीर डाली जो मैंने कट की थी, और जो ये पालक पीस के रखी थी वो सब थोड़ा थोड़ा करके डाला, इकट्ठा नहीं डाला, और थोड़ा सा इसमें पानी ऐड किया तो सब्ज़ी तैयार हो रही है। चावल तो मेरे पहले ही बन गए आज। और यहाँ पर मैं अपने लिए और सभी लोगों के लिए बना रही हूँ शिकंजी। आयना ऐसी भी शिकंजी आराम से पी लेती हैं, उन्हें भी अच्छी लगती है। तो जीरा जो भुना हुआ जीरा होता है ना, उसका पाउडर, काला नमक, चीनी और नॉर्मल नमक, ये सारी चीज़ें फटाफट से मिक्स करी। और शिकंजी किसको किसको पसंद है आप लोग मुझे कमेंट करके बताना। तो यहाँ पर शिकंजी तो तैयार है, सब्ज़ी भी मैंने देख ली है, सब्ज़ी भी तैयार है तो मैंने गैस ऑफ़ कर दी है और यहाँ पर बना लिया है रायता। अब बारी आ गई रोटियों की, तो रोटी भी थोड़ी बहुत ही बनानी, ज़्यादा तो बनानी। फटाफट से रोटियाँ बनाते हैं और खाना खा करके थोड़ी देर करूँगी मैं रेस्ट, और उसके बाद अभी हस्बैंड से पूछती हूँ कहाँ चलना है, कितने बजे चलना है। तो यहाँ पर देखिए सारा खाना वगैरह तैयार है, बस किचन साफ़ करके मैं जाऊँगी अभी खाना लगाऊँगी और हम लोग खाएँगे पिएँगे। तो खाना वगैरह खा लिया था, थोड़ी देर रेस्ट कर लिया था। ये वीडियो फिर I think चार बजे या साढ़े तीन बजे के आसपास का होगा। तो कपड़े सारे सूख गए थे, उन्हें फटाफट फोल्ड करके मैं हो गई रेडी। यहाँ पर आयना और यशी दोनों को ही रेडी कर दिया है और ये लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं। तो हम लोग कहाँ जा रहे हैं वो आप लोग कमेंट करना। और जो प्रेस के लिए कपड़े दिए थे ना, वो प्रेस वाले भैया जो है वो दे गए थे, तो उसी झोले में हमने कुछ कपड़े रखे और हम लोग चल दिए वृंदावन के लिए। तो वृंदावन तो पंद्रह से बीस मिनट में हम लोग आ गए और आए हैं हम लोग वाटर पार्क, जो फन लैंड है ना यहाँ पे वृंदावन में, यहाँ पे कृष्णा फन लैंड नाम है, तो वहाँ पे पहले भी आ चुके बहुत बार और आज फिर से आए हैं क्योंकि आए ना एक हफ़्ते से ज़िद कर रही थी यहाँ पे आने के लिए। और यहाँ पर गेम्स और जो सेटअप था ना थोड़ा बहुत चेंज हुआ है, पहले यहाँ पर गेम्स बहुत सारे थे और ये फ़िश वाला नहीं था।
जो फ़िश ऐसे होता है ना कि बैठ जाओ, पैरों का मसाज करती हैं या क्या करती हैं, वही सब हो रहा था। तो वो सब हम लोग ने ट्राई नहीं किया, लेकिन हम लोग मिरर मेज़ पे आए थे। यहाँ पे हम लोग कई बार आ चुके हैं, लेकिन इसमें नहीं आए थे कभी भी। और इसमें बहुत अच्छा लग रहा था। आयना यशी को काफ़ी अच्छा लगा, मुझे भी बहुत अच्छा लगा। पता भी नहीं चल रहा था किधर से जाना है। पहले तो हमें डर लग रहा था कि ऐसा ना हो कि हम लोग इसी में घूमते रह जाएँ और रास्ता ही नहीं मिले किधर से बाहर निकलना है। लेकिन उन्होंने ऐसा बनाया था, दिख तो रहा था बहुत जगह से रास्ता है, बट ऐसा नहीं था, रास्ता तो एक ही जगह से था। बट इतना अच्छा लग रहा था बहुत। यहाँ पर तो हम हम लोग को बहुत मज़ा आया, आयना यशी को भी काफ़ी मज़ा आया। और उसके बाद फिर यहाँ से निकल के हम लोग पानी के अंदर गए वाटर पार्क में। तो यशी तो बहुत ज़्यादा डर रही थी, आयना तो सबसे पहले पानी में घुस गई थी वहाँ पे एंट्री करते ही, लेकिन यशी को मैंने ज़बरदस्ती इसको पानी के अंदर ले गई, बट ये बहुत डर रही थी और नीचे उतर नहीं रही थी ना पैर रखने का नाम ले रही थी। काफ़ी देर बाद ये उतरी, लेकिन ये रोने लगी बाद में। जब मैंने इसको यहाँ पर स्लाइड करा रही थी ना, देखो आप ही <laughs> चिपकी जा रही है, मतलब बिल्कुल भी स्लाइड करने के लिए तैयार नहीं हो रही है, मेरे ऊपर ही चढ़ी जा रही थी। और उसके बाद मैं इसके ऊपर पानी के छींटे मारने लगी ना तो बहुत रोने लगी। फिर इसको मैंने इनके पापा को दे दिया था और इसको ना ठंड भी लगने लगी थी, कांपने लगी थी, तो इसको ज़्यादा देर वैसे भी रखा भी नहीं था पानी में। मैंने और आयना ने खूब एंजॉय किया। और उसके बाद फिर शाम अंधेरा होने से पहले हम लोग पानी से निकल भी गए थे, क्योंकि लग रहा था कि बच्चे बीमार ना हो जाए, अभी उतनी तो गर्मी है नहीं, तो इसलिए निकल आए थे। और फिर यहाँ पे आयना को थोड़ा बहुत गेम्स भी खिलवाए थे, क्योंकि यहाँ पे गेम्स हैं तो इसमें चलने वाला था, लेकिन ज़्यादा अंधेरा हो गया था और फिर मच्छर वगैरह आने लगे थे, तो आधा कंप्लीट किया था इन्होंने और फिर आधे में ही छोड़ दिया था। तो अभी फ़िलहाल हम लोग जा रहे हैं घर वापस। और आज का व्लॉग आप लोग को कैसा लगा है कमेंट करके बताना, पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करना, बिना लाइक किए वीडियो को एंड मत करना। तो मिलते हैं आपसे कल एक न्यू व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ऐसे ही सपोर्ट करते रहें। और हाँ, ये बहुत ऊंचा झूला था, इसमें मैंने यशी को चढ़ा तो दिया था, लेकिन बाद में बहुत डर लगा मुझे, इसको उतरने में भी डर लगा क्योंकि ये स्लाइड नहीं कर पा रही थी इसी साइड।